ब्रिटिश जर्नल ऑफ साइकोलॉजी के एक रिसर्च में पब्लिश एक रिपोर्ट के अनुसार 18 से 28 साल के 15,197 लोगों पर सर्वे करने से पता चलता है कि जिनका आईक्यू लेवल कम होता है या जो लोग अपने लाइफ में ज्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं, वे लोग सबसे ज्यादा तब खुश होते हैं जब वे अपने दोस्तों के साथ होते हैं। लेकिन जब सक्सेसफुल लोगों को देखा गया तो इसका जस्ट उल्टा था। वे लोग अकेले ज्यादा खुश थे और उनके दोस्त भी बहुत कम थे। तो ऐसा क्यों है कि ज्यादा आईक्यू लेवल वाले लोग और सक्सेसफुल लोगों के दोस्त कम होते हैं और वे अकेले ज्यादा समय क्यों बिताते हैं? आइए इस वीडियो में ऐसे 3 रीजन जानते हैं जिससे आप समझ पाएं कि ऐसा वे क्यों करते हैं। Number 1, not having the same level of intelligence. आपने अपने जीवन में एक चीज नोटिस किया होगा कि जब आप स्कूल टाइम में थे या कहीं बहुत सारे दोस्त इकट्ठा होते थे तो अगर किसी सुंदर लड़की या किसी फिल्म वेब सीरीज की बात होती थी तो उसमें सभी दोस्त बहुत मजे करते थे और ये सब घंटों तक चलता था। लेकिन जब पढ़ाई से रिलेटेड बात होती थी तो कोई दोस्त ज्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते थे। यही वजह है कि जब भी किसी व्यक्ति का आईक्यू लेवल हाई होता है तो वह अपने सपनों के साथ ज्यादा समय बिताना चाहता है, क्योंकि उन्हें ऐसे बहुत कम दोस्त मिलते हैं जो उनकी तरह सोचते हों। गौतम बुद्ध भी कहते हैं, अकेले रहना कहीं अच्छा है बगैर उन लोगों के साथ में रहने से जो आपकी प्रगति में बाधा डालते हैं। Number 2, they don't like too much noise. Successful लोग डीप थिंकर होते हैं और उनका मानना है कि जब भी वे अकेले होते हैं और शोर से दूर होते हैं तो उनको किसी चीज में फोकस करने में आसानी होती है। हैरी पॉटर की लेखिका जेके रोलिंग बताती हैं कि जब वह हैरी पॉटर सीरीज का लास्ट बुक लिख रही थी तब वह ज्यादा सोच नहीं पा रही थी। तब उन्होंने अपने परिवार और दोस्तों से अलग होकर एकांत जगह में जाकर उस बुक को कंप्लीट किया था। आपने भी ऐसा जरूर महसूस किया होगा, जब आपके बगल में कोई शोर करता है तो आपको किसी चीज पर फोकस करने में काफी दिक्कत हो रहा होगा। अगर हाँ तो कमेंट करके बताएं। Number 3, successful people choose their new friends wisely. हमारे दिमाग में बहुत सारे न्यूरॉन्स हैं और उन्हीं में से मिरर नाम का एक न्यूरॉन्स है जिसका काम है जब भी हम किसी व्यक्ति के कांटेक्ट में आते हैं तो वह उसके बिहेवियर को कॉपी करने लगता है। यह बात आपने भी सुना ही होगा कि जैसे लोगों के बीच में हम रहते हैं वैसा ही बन जाते हैं। इसलिए कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति ऐसे आदमी को अपना दोस्त नहीं बनाना चाहेगा जो हमेशा निगेटिव सोचता हो, जो सिर्फ टाइम पास करता हो और जिसका कोई लक्ष्य ना हो। जिम रॉन कहते हैं, आप उन 5 लोगों का एवरेज हो जिनके साथ आप ज्यादा समय बिताते हो। तो दोस्तों, अब आप समझ गए होंगे कि हाईली सक्सेसफुल लोग ऐसा क्यों करते हैं।